इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Crystal Condom को कैसे धोया जाता है। दोस्तों, Crystal Condom को धोने का एक सही तरीका होता है। अगर आप Crystal Condom को ठीक से नहीं धोते हैं तो इसमें गंदगी लगी रह जाने की संभावना रहती है, जो साफ सफाई के हिसाब से ठीक नहीं है। कुछ लोग क्या करते हैं कि Crystal Condom को वह बस पानी में डाल देते हैं और निकालकर फिर इस्तेमाल कर लेते हैं। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि बहुत सारे जीवाणु ऐसे होते हैं जो सिर्फ पानी से नहीं मरते हैं और उनको साफ करने के लिए प्रॉपर शैम्पू या साबुन का इस्तेमाल करना होता है। तो Crystal Condom क्या होता है, कुछ लोगों को ये बताना भी यहाँ पर ज़रूरी है। Crystal Condom से मेरा मतलब यहाँ पर silicon condom से है और silicon condom वह होते हैं जिनको एक खास किस्म के मटेरियल silicon से बनाया जाता है। Silicon एक बहुत ही मुलायम पदार्थ होता है और इसको किसी भी सांचे में ढाला जा सकता है। इसकी सहायता से बिल्कुल असली पेनस जैसे कॉन्डोम बनाए जाते हैं, जिनका ऊपर से स्ट्रक्चर पेनस जैसा होता है और जिनको छूने पर भी बिल्कुल पेनस जैसा एहसास होता है। Silicon condom विभिन्न रंगों में और विभिन्न बनावटों में उपलब्ध होते हैं। ये चॉकलेट कलर में भी आते हैं, स्किन कलर में भी आते हैं और पारदर्शी भी होते हैं। Silicon कंडोम्स को बार बार इस्तेमाल किया जा सकता है क्योंकि यह Reusable होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जानते हैं कि Crystal Condom को धोने का सही तरीका क्या होता है। दोस्तों, जब आप Crystal Condom का इस्तेमाल कर चुके होते हैं, मतलब आपका वीर्य Crystal Condom में निकल जाता है या वीर्य ना भी निकला हो, सिर्फ आपने इनको लिंग पर चढ़ाया हो, तो भी आपको इनको धोने की ज़रूरत होती है। जब आप संभोग क्रिया से फ्री हो जाते हैं, उसके बाद आपको कोई भी बाल धोने वाला शैम्पू लेना होता है या कोई भी ऐसा साबुन जो अच्छी तरह झाग देता हो उसका इस्तेमाल करना होता है। पहले आपको silicon को धोना होता है, उसके बाद आपको थोड़ा सा शैम्पू या साबुन लेकर उसकी बाहरी तरफ और अंदरूनी तरफ अच्छी तरह लगाना होता है। कम से कम एक मिनट तक आपको उसको साबुन से धोना होता है और जब साबुन अच्छी तरह उस पर लग जाए और साबुन के झाग बन जाए, उसके बाद आपको लगभग एक मिनट बाद पानी से silicon condom को धो देना होता है। यहाँ पर ध्यान रखने योग्य बात यह है कि आपको गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं करना है और ठंडे पानी से ही silicon condom को धोना होता है। ठंडे पानी से मतलब यहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से नहीं है। ठंडे पानी से यहाँ पर मेरा मतलब नॉर्मल वाटर से है। जब आप silicon condom को धो चुके होते हैं, उसके बाद आपको इसको किसी साफ धुले हुए कपड़े से सुखाना होता है और जब यह अच्छी तरह सूख जाए, उसके बाद आपको इसको किसी बॉक्स में बंद करके रख देना होता है, क्योंकि ध्यान रहे, हवा के संपर्क में silicon जितनी ज़्यादा रहती है उसकी खराब होने की संभावना उतनी ही बढ़ती जाती है। तो अगर आपको अपने silicon condom को सालों साल चलाना है तो आप इसको प्रॉपर्ली वॉश करें और प्रॉपर्ली सुखाकर बंद डिब्बे में ही करके रखें। उम्मीद है कि मेरी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। फिर से आऊँगा एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।